Hey guys, a very good evening, welcome to ThinkPill. मैं हूं डॉक्टर रूपल और आज doctor Rupal free public live clinic पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस live clinic में हम आपके मेडिकल और स्वास्थ्य संबंधी सवालों के जवाब जानेंगे। इस live clinic पर जो भी सवाल जवाब होंगे किसी भी तरह से आपके मेडिकल प्रैक्टिशनर या फैमिली डॉक्टर को रिप्लेस करने की कोशिश नहीं है। इस live clinic पर जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाएगा वो सिर्फ आपके नॉलेज और हेल्थ अवेयरनेस के लिए है, किसी भी तरह का डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप नहीं है। तो चलिए live clinic की शुरुआत करते हैं। अगर आपको एक डिटेल्ड, पर्सनलाइज्ड और प्राइवेट कंसल्टेशन चाहिए तो उसके लिए आप आपके नज़दीकी फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो। मुझसे अगर प्राइवेट कंसल्टेशन करना है तो आप मुझसे call me for app use करके डायरेक्टली फ़ोन पे बात कर सकते हो और कंसल्टेशन कर सकते हो। दूसरे ऑनलाइन कंसल्टेशन ऑप्शंस के लिए आप जा सकते हो W W W ask doctor twenty four by seven dot com. Spelling आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, A S K D R two four X seven dot com. इस पर आप चले जाइए तो आपको अलग-अलग ऑनलाइन कंसल्टेशन के ऑप्शंस दिखाई देंगे। आजकल जैसे आप सबको पता है ऑनलाइन कंसल्टेशन तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी अप्रूव कर दिया है, तो आप ऑनलाइन कंसल्टेशन कर लीजिए। ऑल राइट, तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा स्टार्ट करते हैं लो फाई जेनिफर से। आठ बजकर तीन मिनट पे हाई, आठ बजकर पंद्रह मिनट पे ma'am I have done self gratification from class two and since my childhood I use to do this for enjoy. Today I have done also and my age is fifteen, height is four ten. What I do to increase height to five ten? Do you know what is self gratification? Very nice. और आपने और भी आपका डिटेल्स बताया है। I have done self gratification from seventeen years, will it hamper my growth? Onanism, self gratification means onanism. वाह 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 वाह। सीधी बातों में ये बताइए Jennifer ji, I don't know आप लड़का हो या लड़की हो, आपके चैनल का नाम है जेनिफर इसलिए मैं आपको जेनिफर बुलाऊंगी। ऑनानिज्म, सेल्फ ग्रेटिफिकेशन, अरे सीधी बात कीजिए ना, मैस्टरबेशन करने से हाइट मेरी कम होगी या नहीं, या हाइट पे इफेक्ट होगा या नहीं? जब इतना आपने मैस्टरबेशन के समानार्थी शब्द ढूंढे हैं, सेल्फ ग्रेटिफिकेशन, ऑनानिज्म, इतना आपने मैस्टरबेशन पर रिसर्च किया है, थोड़ा मेरे चैनल पर भी आकर रिसर्च कर लेते। मैस्टरबेशन की वजह से हाइट पे क्या इफेक्ट होता है ऑलरेडी वीडियो चैनल पे मैंने पोस्ट किया है। तो प्लीज़ कृपा करके, I beg you, I plead you, I urge you, please go to my channel and search in the YouTube search box masturbation height ThinkPill. You will get the video on onanism, self gratification, masturbation. ये सभी के आंसर्स आपको मिल जाएंगे बेटा, उस पर जाइए और देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं।
सानिया मैम, मेरी एज 16 इयर्स है, आ, मेरी हाइट 4'9 है, हाइट इंक्रीज के लिए मैं क्या करूँ? गाबा सप्लीमेंट लेने से कुछ साइड इफेक्ट तो नहीं होगा ना? देखिए साना जी, सानिया जी, हाइट इंक्रीज तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है, आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है या क्लोज्ड है, सेकेंडली आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन कम है, ज़्यादा है या रुक गया है, और थर्डली जेनेटिक फैक्टर्स पर डिपेंड करता है आपकी हाइट बढ़ेगी या नहीं। सबसे पहले अगर ये जानना है कि आपकी हाइट बढ़ेगी या नहीं, उसके लिए आपको ग्रोथ प्लेट्स के एक्सरे कराने हैं। तो ग्रोथ प्लेट का एक्सरे करने के लिए लेफ्ट नी, लेफ्ट एंकल जॉइंट और लेफ्ट रिस्ट जॉइंट का एक्सरे आप करा लीजिए। जो भी आपके रिपोर्ट्स है वो मुझे आप ईमेल कर सकते हो। आ, जो ईमेल आईडी है वो मैं आपको बता देती हूँ, Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com. Spelling है Mumbai M U M B A I L A B two zero two zero at the rate Gmail dot com. इस पर आपकी ग्रोथ प्लेट के एक्सरे भेज दीजिए, मैं देख लूँगी, फिर मैं आपको बताऊँगी आपकी हाइट इंक्रीज हो सकती है या नहीं। आपने कहा है कि क्या गाबा सप्लीमेंट से हाइट इंक्रीज होगी या नहीं। देखिए, अगर आपको हाइट इंक्रीज करनी है तो इधर उधर से आप कोई अश्वगंधा ले लेगा, कोई शिलाजित ले लेगा, कोई गाबा ले लेगा, ये लेते रहेगा और सोचेगा कि मैं अभी ये सप्लीमेंट ले लिया, बस अभी मैं सप्लीमेंट लेके बैठ जाता हूँ, मेरी हाइट इंक्रीज हो जाएगी। ऐसे हाइट इंक्रीज नहीं होती। अगर आपको सीरियसली हाइट इंक्रीज करनी है तो आपके बॉडी के अनुसार एक ट्रीटमेंट प्लान डिज़ाइन किया जाता है, जिसमें आपको एक स्ट्रिक्ट डाइट रूटीन बताया जाता है, उसके साथ साथ प्रॉपर एक एक्सरसाइज रूटीन बताया जाता है और as per the patient herbal supplements and vitamin supplements दिए जाते हैं। करीब करीब 4 से 5 तरह के अलग अलग सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं। ये सबका जो कॉम्बिनेशन है, ये कॉम्बिनेशन आप करोगे, सिंसियरली फॉलो करोगे तो आपकी हाइट इंक्रीज होगी, प्रोवाइडेड आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है तो। अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स क्लोज्ड हो गए हैं तो आपकी हाइट इंक्रीज नहीं हो सकती। ओके, आपने कहा है कि गाबा का कौन कितना डोज लेना है, तो ये मैंने जैसे कहा it depends on patient to patient. Mahiboob Nayak, hi ma'am, मेरी सिस्टर की उम्र 20 साल है, वो डेली वीकनेस रहती है, उसको भूख नहीं लगती, उसके नाखून और बाल कमज़ोर है। ओके, तो उनका रिपोर्ट्स करा लीजिए, C B C S R, B twelve और डी थ्री का रिपोर्ट कर लीजिए और साथ में कैल, आ, उनका थायराइड का रिपोर्ट भी कर लीजिए। आ, किसी भी तरह जनरली फीमेल्स में किसी तरह के हार्मोन्स की इम्बैलेंस, हार्मोन्स का इम्बैलेंस होता है, उसकी वजह से ये हो सकता है। आपने जो कहा है कि भूख बहुत ही कम लगती है, बाल और नाखून बहुत कमज़ोर है, दैट इंडिकेट्स कि उनको बी ट्वेल्व एंड जिंक जो होता है उसकी डेफिशिएंसी है। करंटली तो उनको आप बिको जिंक नाम की जो कैप्सूल आती है ये आप स्टार्ट कर दीजिए, दिन में 2 बार लेने को कहिए, लंच करने के बाद, डिनर करने के बाद। Let her take it for 4 to 5 weeks and in the mean time जो मैंने आपको रिपोर्ट्स बताए वो रिपोर्ट्स एक बार कर दीजिए। रिपोर्ट्स आ जाएंगे तो मेरे साथ शेयर कीजिए Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com पर। ओके, वायुमंडल, मैम मैं वर्कआउट करता हूँ, एज 20, वेट 58, क्या मैं शिलाजीत और अश्वगंधा ले सकता हूँ मिक्स करके? और मेरी एंकल पर थोड़ा दर्द करता है। देखिए आप यस देख शिलाजीत और अश्वगंधा आप मिक्स करके ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप क्यों ले रहे हो ये मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन एज सच शिलाजीत और अश्वगंधा जो है वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन उसका नहीं होता, दोनों ही प्योरली हर्बल सप्लीमेंट्स है, तो इसका कोई ऐसे इंटरेक्शन नहीं है अगर साथ में यूज़ किया है तो। आ, आपने कहा है कि आपके एंकल में थोड़ा सा दर्द रहता है, प्लीज़ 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 आपके एंकल का एक बार एक्सरे करा लीजिए। अगर बहुत ज़्यादा जिमिंग करते हैं, काफ़ी सारे लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा जिमिंग करते हैं और आपको जो एंकल में पेन हो रहा है, हो सकता है कि जिम में आप बहुत ज़्यादा कार्डियो एक्टिविटी कर रहे हो या फिर आपने आपके बॉडी को जितना सहन होता है उससे भी ज़्यादा आप वेट्स उठाते हो और वेट लिफ्टिंग करते हो, उसकी वजह से आपके एंकल में या तो कुछ स्प्रेन हो गया होगा या फिर एक हेयर लाइन क्रैक हो गया होगा या फ्रैक्चर होगा। तो जो भी एंकल में आपको पेन हो रहा है तो प्लीज़ उसका एक्सरे एक बार कर लीजिए और देख लीजिए कि आपको पेन क्यों हो रहा है। इन द मीनवाइल आप कैल्शियम या फिर विटामिन डी थ्री दोनों में से कोई भी एक, अगर विटामिन डी थ्री ले रहे हो तो हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार आपको सप्लीमेंट लेना है। कैल्शियम अगर आप ले रहे हो तो शेलकैल 500 या मैकेलविट 500 मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करने के बाद दूध के साथ एक बार आप ले लीजिए और उसको स्टार्ट कर दीजिए, उसको फोर टू सिक्स वीक्स के लिए कंटिन्यू रखिए। In the meanwhile x ray करना बहुत ज़रूरी है। एक्सरे आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो आ, आ, मेरी ईमेल आईडी पे Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com. All right. <clears throat> Dhaval Patil, how to ensure good absorption and digestion of protein from natural sources and which are the factors that affect the absorption and digestion of protein? एकदम वो ये होता है ना, MBBS में हमको फिजियोलॉजी का क्वेश्चन था ना कि digestion, short answer on digestion and absorption of protein. I am sure जो भी बीएससी कर रहे होंगे तो उनको भी ये क्वेश्चन आया होगा, तो अभी आप लोग भी सोच लीजिए इसका आंसर क्या हो सकता है। Okay, let's be serious. Dhaval ji, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। यस, सब लोग कहते तो है कि नेचुरल प्रोटीन के सप्लीमेंट्स ले लो, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन नेचुरल के प्रोटीन सप्लीमेंट्स में जनरली चने, चने की सब्जी, पनीर, ये सब चीज़ें कहा जाता है। तो क्या ये हमको हर दिन लेना चाहिए, दिन भर लेना चाहिए, सुबह दोपहर शाम रात सभी टाइम पे प्रोटीन के नेचुरल सोर्स वाले लेने चाहिए? नहीं। देखिए, किसी भी तरह का प्रोटीन, या तो वो प्रोटीन सप्लीमेंट है या प्रोटीन डाइट है या हाई प्रोटीन जो हम लोग कहते हैं ना नेचुरल सप्लीमेंट या नेचुरल फूड्स हो, जैसे कि चने की सब्जी, paneer and all those things, अगर आपको लेना है, सबसे बेस्ट टाइम प्रोटीन लेने का है वो है मॉर्निंग टाइम। जैसे जैसे दिन बढ़ता जाता है, जैसे जैसे दिन ढलता जाता है, आपका डाइजेशन भी धीरे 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 वीक होता जाता है, मेटाबॉलिज्म भी धीरे धीरे वीक होता जाता है, क्योंकि ये एक बॉडी का नेचुरल प्रोसेस है ऑफ वाइंडिंग डाउन प्रोसेस। मतलब रात को सोने के लिए बॉडी तैयार होता है, धीरे धीरे रिलैक्स होता है, उसी हिसाब से मेटाबॉलिज्म भी स्लोली रिड्यूस होता है। इसीलिए अगर आप प्रोटीन कोई भी लेते हो, स्पेशली चने की सब्जी या नेचुरल, जो भी मैंने वीडियो भी बनाया है नेचुरल सोर्सेज ऑफ प्रोटीन, तो वो अगर आप लेते हो मॉर्निंग में बेस्ट टाइम है। आ, आप स्नैक्स में ग्यारह बारह बजे भी उबले हुए काबुली चने, छोले के चने वगैरह ले सकते हो, लंच में भी आप ले सकते हो चने की सब्जी।
एज फार एज पॉसिबल रात के फूड में यानी डिनर में आप प्रोटीन बहुत ज़्यादा मत लीजिए, क्योंकि रात के टाइम में अगर आप प्रोटीन बहुत ज़्यादा लेते हो आपकी डाइट में तो उसकी वजह से बहुत सारे पेशेंट्स को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, पेट में दर्द हो जाता है, बहुत ज़्यादा इंडाइजेशन हो जाती है। जब वो सोते हैं तो पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनता है, पेट में क्रैम्प्स आते हैं, तो ये सब चीज़ें होती है। तो प्रोटीन अगर आपको लेना है, it's a very good thing. अच्छा आपने सोचा है कि नेचुरल प्रोटीन ही आपको लेना है तो आप डे टाइम में लीजिए, that will be completely all right, okay, and it will help you in digestion and आपका बॉडी में digestion and absorption of protein एकदम पक्का हो जाएगा। अभी ये आंसर आप एग्जाम में नहीं लिख सकते, ओके, ये सिर्फ एक डॉक्टर पेशेंट की एडवाइस है, ऑल राइट। ये क्वेश्चन ये एग्जाम में लिखने का आंसर नहीं है। Harshada Thakur, hello dear ma'am, कैसे हो आप? मैं एकदम ठीक हूँ हर्षदा जी, इतने सारे स्माइल्स आपने भेजे हैं। अमरदीप जामनिक, हर एक live clinic में आकर सेम क्वेश्चन पूछते हो, कितने बरसों हो गए मैंने ये आपके क्वेश्चन का आंसर दे दिया, कहाँ हो आप? चलिए आप ढूंढ निकालिए कौन से live clinic में मैंने आपका क्वेश्चन का आंसर दिया है, ओके। अगर आपको नहीं मिले तो नेक्स्ट live clinic में आकर फिर से ये क्वेश्चन पोस्ट करना, आंसर दे दूंगी। हर्षदा ठाकुर ने पूछा है, मेरी डॉटर चार साल की है, आ, लेकिन जैसे जैसे उसकी हाइट बढ़ रही है वैसे ही वो और पतली हो रही है, तो उसके लिए कुछ हेल्दी खाना बताइए आप मैम। देखिए Harshada ji, very nice question. बहुत सारे पेरेंट्स जो होते हैं वो मुझे कॉल करके पूछते हैं, परेशान हो जाते हैं कि मेरी बेटी, मेरा बेटा अभी इसकी एज तो बढ़ रही है, अच्छा अच्छा लंबा भी हो रहा है, कपड़े भी छोटे छोटे हो रहे हैं, फटाफट कपड़े छोटे हो जाते हैं, लेकिन बहुत दुबला हो गया है, बहुत ही पतला लगता है। एक मैं आप सबको जो भी पेरेंट्स हैं उन सबको एक बेसिक फंडा मैं आपको बताती हूँ। बॉडी का जो बेसिक ग्रोथ होता है वो कैसे होता है, फेजेस में होता है। जब भी कोई बच्चे को हाइट का जो हाइट जो हम लोग कहते हैं ग्रोथ स्पर्ट आता है, तो उस वक्त उसका वेट वेट नॉर्मल रहता है, लेकिन जैसे वो वर्टिकली उसका जो वर्टिकली उसकी ग्रोथ जो होती है तो हॉरिजॉन्टली ऑब्वियसली कम दिखता है। इन सिंपल टर्म्स जब भी आपके बच्चे की हाइट बढ़ती है तब वो बहुत ही ज़्यादा दुबला लगता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका बच्चा बीमार है या आपके बच्चे को कोई सप्लीमेंट्स की ज़रूरत है या आपके बच्चे को कुछ एक्स्ट्रा खाना खिलाना चाहिए, ऐसा मत करना, क्योंकि ये फेज़ बाय फेज़ होता है। जब भी बच्चे का ग्रोथ स्पर्ट रुक जाता है, एवरी सिक्स मंथ्स में होता है ऐसा, बच्चे का ग्रोथ ग्रोथ स्पर्ट रुकता है, उसके बाद बच्चे का वेट पुट ऑन होता है, फिर ग्रोथ स्पर्ट होता है, ऐसे फेजेस में होता है। ऑलराइट, तो अभी आपके बच्चे के लिए हेल्दी खाना क्या होना चाहिए? देखिए, किसी भी तरह का प्रोसेस्ड फूड एब्सोल्युटली आप मत खिलाइए। इतनी कम एज में किसी भी तरह का प्रोसेस्ड फूड आप आदत मत दिलाइए।
मैं मोस्टली सभी पेरेंट्स को बोलती हूँ कि आपका बच्चा two, two and half year तक का हो तब तक बच्चे को स्वीट का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। किसी भी तरह का आर्टिफिशियल शुगर, शुगर के स्वीट्स वगैरह नहीं देने चाहिए। अगर आप two, two and half years तक आपके बच्चे को शुगर का टेस्ट नहीं दिलाते तो आगे चल के बच्चे को शुगर का क्रेविंग नहीं आता। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिए, शुगर की चीज़ें, मिठाई, ये सब चीज़ें मत दीजिए। सभी तरह की नेचुरल चीज़ें आप दे सकते हो, बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना मत दीजिए। बच्चे को जो भी पसंद है, जनरली छोटे बच्चे होते हैं ना तो उनको आ, उनका जो विजुअल, विजुअल परसेप्शन जो होता है, उनको खाना एकदम अट्रैक्टिव दिखता है तो वो उनको ज़्यादा पसंद आता है। तो अलग-अलग आप you know food colours, जैसे अगर उसको रेड कलर करना है तो थोड़ा सा आपने बीट डाल दिया, बीट मैश करके उसमें डाल दिया तो थोड़ा ऐसे पिंक कलर का दिखेगा, तो उसे खाने को मन करेगा। तो इस तरह का थोड़ा सा अच्छा दिखने वाला खाना आप दीजिए, पौष्टिक खाना, तो वो ज़रूर खाएगी। ऑलराइट, संपूर्ण ज्ञान ने क्वेश्चन पूछा है, Ma'am, I want to increase height at least 3 inches. Now I'm 20 years old. Current height is 5.5 and weight is 60. Doctor said growth plates are almost closed. Almost closed. Okay, तो आपके जो growth plates का एक्सरे है वो मेरे साथ आप शेयर कीजिए। Let me decide whether your height will increase or not. एक बार आपका एक्सरे मैं देख लूँगी, अगर आपकी ग्रोथ प्लेट्स अभी भी ओपन है या जस्ट uh, मतलब ऑलमोस्ट अगर क्लोज्ड है तो फिर हम एक स्ट्रिक्ट रूटीन स्टार्ट कर देंगे। स्ट्रिक्ट डाइट रूटीन आपको मैं प्रिस्क्राइब करूँगी, उसके साथ में exercise routine and some herbal and vitamin supplements आपको स्टार्ट करेंगे as per your body needs और एज पर योर बॉडी और योर लाइफस्टाइल, आपका weight and all those things. तो उसके हिसाब से एक प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन दिया जाएगा and we can try for your height increase. लेकिन आपको थ्री इंचेस चाहिए, थ्री इंचेस आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी, लेस देन थ्री इंचेस ही होगी। ये एज में थ्री इंचेस तक हाइट बढ़ना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, extremely rare it is. But once I see your reports I can give you a definitive answer. Okay, तो रिपोर्ट्स जो है वो आप uh, मेरे साथ शेयर कर सकते हो, स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है ईमेल आईडी Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com. इस पर आपकी ग्रोथ प्लेट्स का एक्सरे भेज दीजिए and I will tell you whether your height will increase और not and how much your height will increase. Nayak ने क्वेश्चन पूछा है, हाय मैम, मेरी आंटी की उम्र फिफ्टी साल है, उसको घुटनों में दर्द है और कमजोरी पेट में दर्द उसका कम और कमजोरी पेट में दर्द, उसका विटामिन डी लेवल 7.47 है और टोटल कैल्शियम है। अपराइज डी थ्री न्यूरोबियन फोर सप्लीमेंट ले रही है टू मंथ से। ठीक है, ले ले लेते रहिए और क्या कर सकते हैं, क्योंकि डी थ्री लेवल बहुत ही ज़्यादा कम है और अगर आपने उनके रिपोर्ट्स कराए हैं तो रिपोर्ट्स मुझे देखने होंगे कि उनका डी थ्री का लेवल इतना कम कैसे हो गया, विटामिन डी इतना कम कैसे हो गया। अगेन आपने बी ट्वेल्व चेकअप कराया है या नहीं ये भी मुझे पता नहीं है। उनके लिवर एंजाइम्स देख लीजिए, उनका लिपिड प्रोफाइल कर लीजिए और C B C S R कर लीजिए। ये रिपोर्ट्स आप मेरे साथ शेयर कीजिए, then I will be able to tell you कि ये डोज सही है या नहीं। करेंटली तो बिना किसी भी मेडिसिन से Uh, मतलब instead of you know stopping all the medicine, मेरे हिसाब से न्यूरोबियन फोर्ट जो आप स्टार्ट जो आपने स्टार्ट किया है और अपराइज डी थ्री का सप्लीमेंट ले रहे हैं तो वो कंटिन्यू रखिए। ओके, Jitendra Shivhare, please ma'am help me, I have fissured crack tongue from many more years, what should I do for this particular disease? देखिए शिवहारे जी, आप को मैंने पहले भी live clinic में बताया है, आपके रिपोर्ट्स एक बार कर लीजिए, C B C, E S R, आपका शुगर का चेकअप कर लीजिए, H B A one C, lipid profile, liver function test and मेरे हिसाब से अगर आपको बहुत ज़्यादा फिशर टंग है तो ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन भी हो सकता है, तो आपका एक बार एच आई वी प्रोफाइल और हेपेटाइटिस प्रोफाइल भी एक बार कर लीजिए एंड uh, जो आपकी रिपोर्ट्स आते हैं वो मेरे साथ एक बार शेयर कर लीजिए, let me have a look, क्योंकि मोस्टली अगर फिशर टंग होती है और अगर बहुत टाइम से ठीक नहीं होती तो वो कभी-कभी ऑटो इम्यून कंडीशन का भी uh, की भी निशानी हो सकती है। उसमें मोस्ट कॉमन है एच आई वी एड्स हो सकता है या फिर क्रॉनिक हेपेटाइटिस हो सकता है या फिर लूपस जैसी बीमारी भी हो सकती है। ओके, तो बिना एग्जामिन किए या बिना आपके रिपोर्ट्स देखे मैं आपको कमेंट नहीं कर सकती कि ये सब क्यों हो रहा है। और आपने ऑलरेडी लिखा है कि आपको काफ़ी टाइम से ये प्रॉब्लम है, मेडिसिन लेने के बाद भी ठीक नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली कुछ तो गड़बड़ है, दया कुछ तो गड़बड़ है, तो इसलिए हमको चेकअप कराना ज़रूरी है, रिपोर्ट्स देखे बगैर नहीं बता सकते। Jaideep Bhular, hi ma'am, keep the good work on, thank you very much. Regards from Dr. Jaideep. Very nice to meet you, Dr. Jaideep. Ma'am, please let me know the PG courses can I opt except MD MS after MBBS, especially in Dermat, R D A M P G from Germany, you can job. देखिए जयदीप जी एंड मैम, आप जैसे आपने भी DCH की उसकी भी डिटेल बताना जॉब एस्पेक्ट से। देखिए जयदीप जी, करंटली तो इंडिया में बहुत सारे जॉब एस्पेक्ट्स खुले हैं, बहुत सारे जॉब ऑप्शंस है एंड बहुत सारे अलग-अलग you know courses वगैरह है and actually they keep on changing from time to time. Okay, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा you know news में अपडेटेड रहना पड़ेगा। एंड रिगार्ड्स टू जॉब, अभी देखिए डॉक्टर का मेन तो यही है कि खुद की क्लिनिक खोले और खुद की प्रैक्टिस जमाए, तो वो आप कोशिश कीजिए। ऑल राइट, चलिए DYCDC ने क्वेश्चन पूछा है, hello ma'am how are you, omega three किसको, मैं एकदम ठीक हूँ DYCDC जी, ओमेगा थ्री सप्लीमेंट्स किसको लेने चाहिए और फ्लैक्सीड वाला अच्छा होता है या सैल्मन फिश वाला? देखिए DYCDC, ओमेगा थ्री सप्लीमेंट्स सभी को लेना चाहिए, अच्छा है, बहुत अच्छा है। uh, इसमें जनरली ये लेडीज़ के लिए ज़्यादा रिकमेंडेड होता है क्योंकि लेडीज़ को इससे काफ़ी फ़ायदा होता है ओमेगा थ्री की वजह से, क्योंकि ये हेल्दी फैट्स होता है। एंड फीमेल्स में ज़्यादा टेंडेंसी होती है, फीमेल्स में ज़्यादा टेंडेंसी उनके ट्राइग्लिसराइड जो अनहेल्दी फैट्स है वो बढ़ जाते हैं, और फीमेल्स में जैसे हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह, वजह से कई सारे emotional you know mood swings वगैरह आते हैं और उसकी वजह से इमोशनल ईटिंग होता है। और फीमेल्स में वैसे भी हार्मोन्स की वजह से एक जनरल टेंडेंसी होती है एज़ कंपेयर टू मेल्स के उनके बॉडी में ट्राइग्लिसराइड, सेरम कोलेस्ट्रॉल वगैरह हाई रहता है और वेट पुट ऑन होने की टेंडेंसी ज़्यादा रहती है। तो इसलिए omega three fatty acid is much more recommended in females, specially ऐसे फीमेल्स जो फोर्टी ईयर्स के आसपास होते हैं and they are just going to reach their menopause after forty, तो उनके लिए ओमेगा थ्री तो बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल है, क्योंकि वो आपका जो मेनोपॉज का जो ट्रांजिशन होता है, जो ट्रांजिशन पीरियड जो होता है, जो मेनोपॉज सिंड्रोम जो होता बोलते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा तकलीफें होती है फीमेल्स को, तो उसको काफ़ी हद तक कम कर देता है। आपने पूछा है कि फ्लैक्सीड वाला अच्छा है या सैलमन वाला, दोनों इक्वली अच्छे हैं। अगर आपको वेजिटेरियन ऑप्शन चाहिए तो फ्लैक्सीड वाला आप ओमेगा थ्री फैटी एसिड ले सकते हो। अगर आपको नॉन वेजिटेरियन से कोई एतराज़ नहीं है तो आप सैलमन वाला ले लीजिए, एब्सोल्युटली फाइन। ओके, दोनों भी सेम है। जय हिंद। नमस्कार डॉक्टर, कोविड एंटीबॉडी में अलग अलग यूनिट्स होते हैं क्या? अलग अलग यूनिट्स नहीं होते। देखिए एंटीबॉडीज़ जो होते हैं जब हम चेक करते हैं वो आ, एक पर्टिकुलर डिजीज़ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ होते हैं। जैसे कोविड के एंटीबॉडीज़, अभी करंटली तो कोविड के एंटीबॉडीज़, अभी वो स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ जैसे एक एंटीजन होता है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कोविड वायरस को एक एंटीजन पकड़ ले तो कोविड वायरस के रिस्पॉन्स में जो एंटीबॉडीज़ बनते हैं वो एक तरह के यूनिक एंटीबॉडीज़ होते हैं। तो अगर हम उसको पहचान लेते हैं तो हमको पता चल जाता है कि कोविड का इन्फेक्शन हुआ है। तो एंटीबॉडीज़ हर एक वायरस के हिसाब से अलग अलग होते हैं। मोस्टली वो जो एंटीबॉडीज़ होते हैं वो एकदम वायरस स्पेसिफिक नहीं, लेकिन ग्रुप ऑफ वायरस स्पेसिफिक होते हैं। जैसे कि एक रेस्पिरेट कोविड एक रेस्पिरेटरी वायरस है, तो रेस्पिरेटरी वायरस के जो एंटीबॉडीज़ होते हैं वो लगभग सेम होते हैं। ओके, तो इस तरह से अलग अलग कैटेगरीज ऑफ वायरसेस के अलग अलग you know disease के वायरसेस डिजीजेस के होते हैं। uh, सिर्फ वायरसेस के एंटीबॉडीज़ नहीं बनते हैं, अलग अलग you know अलग बीमारियों के बनते हैं। Because antigen can be anything, it can be virus, it can be bacterial antigen, it can be anything. तो उसके हिसाब से एंटीबॉडीज़ बनते हैं। ऑलराइट, सोलंकी ने क्वेश्चन पूछा है, मैम आइसोट्रेटिनोइन ट्वेंटी एम जी के गंभीर साइड इफ़ेक्ट्स क्यों है, मैं लेने से डरता हूँ, डॉक्टर ने मुझे ये मेडिसिन दी है, मैं बहुत डरा हुआ हूँ साइड इफ़ेक्ट्स जानकर। अच्छा हुआ आपने लगता है मेरा वीडियो देखा है। नायक ने पूछा है, हाय मैम, मेरी उम्र तीस साल की है, मेरी हाइट फाइव एट है, मेरा वेट फिफ्टी फाइव है, मेरे घुटनों में दर्द है, आ, मेरा कैल्शियम लेवल सिक्स पॉइंट फाइव है, मैं डेली वीकनेस रहता हूँ, डाइजेशन का भी बिग प्रॉब्लम है। देखिए नायक जी, आपका आपने कैल्शियम लेवल दे, देखा है, एक बार D three and B twelve level भी देख लीजिए and C B C S R कर लीजिए। अगर आपका आपको घुटनों में दर्द हो रहा है तो मतलब आपको सच में कैल्शियम डेफिशिएंसी है, लेकिन डी थ्री जानना ज़रूरी है, आपका लेवल कितना है डोज कैलकुलेट करने के लिए। ओके, उमर जिया ने क्वेश्चन पूछा है, ma'am my height is four nine, my goal is five two, my age is sixteen, I am girl, can I increase my height? आपका ग्रोथ प्लेट का एक्सरे कर लीजिए, left ankle joint AP lateral and left wrist joint AP lateral x-ray आ जाएंगे तो आप मेरे साथ शेयर कीजिए Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com पर। एक बार देख लूँगी फिर मैं आपको बता पाऊँगी आपकी हाइट इंक्रीज हो सकती है या नहीं और कितने सेंटीमीटर्स इंचेस होंगे।
शिबानाथ कानून ने क्वेश्चन पूछा है, मैम ओसीडी क्यों होता है किसी किसी को, ये क्या बीमारी है और क्या ये मेडिसिन से पूरा ठीक होता है? ओसीडी एक तरह का you know exaggerated stress response है, जिनको बार बार एंजाइटी, जिनको बार बार स्ट्रेस होता रहता है तो उसकी वजह से उनको फिर आगे चल के जो सिवियर हो जाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो ओसीडी होता है। ये मैंने एक आपको एक लूज डेफिनेशन बताया है। एक्चुअली ओसीडी में होता क्या है कि किसी भी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी, किसी एक पर्टिकुलर जो थॉट होता है या जो आपके ब्रेन में एक विचार आता है या कोई भी एक सेंटेंस पकड़ लीजिए, एक इमेज पकड़ लीजिए, वो घड़ी-घड़ी आपके ब्रेन में चलता रहता है, you know ऐसे एक घड़ी की तरह कंटिन्यूअसली चलता रहता है। एक सिंपल एग्जाम्पल, अगर आप एक कोई गाना सुन लेते हो कहीं पे तो दिन भर you know आपके माइंड में वो गाना चलता रहता है, आप कुछ भी कर रहे हो तो कंटिन्यूअसली गुनगुनाते रहते हो और आपको माइंड में आता है अरे यार ये मैंने सुना था, ये मेरे दिमाग में ऐसे बैठ गया ना, निकल ही नहीं रहा है। ये भी एक तरह का ओसीडी है, लेकिन उसको आप मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दीजिए तो इसको कंप्लीटली ओसीडी कहते हैं, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। अभी इसका पूरी तरह से इलाज यस पॉसिबल है, इसका कंप्लीट इलाज पॉसिबल है और इलाज हो जाता है, लेकिन इसका जो इलाज है, इसका ड्यूरेशन जो है वो डिपेंड करता है कि आप कितना जल्दी उसका इलाज लेते हो। अगर आप उसको स्टार्टिंग स्टेजेस में ही इसका इलाज स्टार्ट कर देते हो, इसका कंप्लीटली ट्रीटमेंट हो जाता है। ओके, सोल ने क्वेश्चन पूछा है, स्पर्म को कैसे गाढ़ा करें, स्पर्म काउंट को कैसे इंक्रीज करना है। ऑलरेडी चैनल पे वीडियो पोस्ट किया है, आपको यूट्यूब के सर्च में टाइप करना है स्पर्म काउंट ThinkPill, तो आपको वीडियो मिल जाएगा। तनिष्क ने क्वेश्चन पूछा है, my age is 15 plus and height is 5'6, both of my parents are shorter than me, so how much height I can gain and what should I do for increasing height. First of all Tanishq, आपको आपकी ग्रोथ प्लेट का एक्सरे करना है। देखिए मैंने ऑलरेडी जेनेटिक्स पर वीडियो बनाया है, जेनेटिक एंड हाइट इंक्रीज पर, uh, मेरे चैनल पे आप देख सकते हो, जिसमें मैंने बताया है मेरा खुद का एग्जाम्पल लेकर, जहाँ पर मेरे पेरेंट्स काफ़ी शॉर्ट है और उनकी कंपैरिजन में मेरी हाइट काफ़ी अच्छी है, तो उसमें मैंने बताया है सब डिटेल्स, तो वो वीडियो एक बार देख लीजिए। आपकी हाइट बढ़ेगी या नहीं उसके लिए आपके ग्रोथ प्लेट्स का एक्सरे करना ज़रूरी है। आपके लेफ्ट, अगर आप राइट ही हो, राइट हैंड से लिखते हो तो left ankle left wrist joint का एक्सरे करके मुझे मेल कर दीजिए, Mumbai lab at the rate G, Mumbai lab twenty twenty at the rate Gmail dot com. Life line can increase height age of 24, my height is 170। आपके ग्रोथ प्लेट का एक्सरे शेयर कीजिए, बता दूंगी। Rishabh Haldar, I am 20 year old boy, can I grow my height still using proper diet and exercise? सिर्फ प्रॉपर डाइट एंड एक्सरसाइज से हाइट इंक्रीज नहीं होगी, आपको कुछ सप्लीमेंट्स भी लेने पड़ेंगे। कौन से सप्लीमेंट्स, उसके लिए आपके ग्रोथ प्लेट्स देखने पड़ेंगे, ओपन है या क्लोज्ड है। Satyam Kumar, ma'am 20 years old के बाद अपनी हाइट इंक्रीज कैसे करें, कुछ सप्लीमेंट बता दीजिए कि मेरी हाइट इंक्रीज हो जाए। अ, सत्यम जी, ग्रोथ प्लेट का एक्सरे कर लीजिए, मेरे साथ शेयर कीजिए, ऑलरेडी इस वीडियो में बताया है कौन सा एक्सरे करना है। उसमें अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन दिखेंगे तो यस, हम सप्लीमेंट स्टार्ट करेंगे जिससे आपकी हाइट इंक्रीज हो सकती है।
Bird fly away, height नहीं बढ़ रही है, age 19। Angel drawing, hello ma'am, दो ईयर हैंड दुख रहा है तो दुख, okay I didn't understand your question. I am I am ने क्वेश्चन पूछा है, ma'am I am a girl and I am 15 years old, I want to reduce my breast size without any surgery, is it possible? Yes, आप आपकी ब्रेस्ट साइज बिना सर्जरी के रिड्यूस कर सकते हो। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो वेट कम कीजिए, वेट लॉस कीजिए। वेट लॉस पर ऑलरेडी चैनल पे वीडियोस बनाए हैं, fat loss one O one dot in पर आप जा सकते हो, W W W dot fat F A T L O S S one zero one numerical में वन ज़ीरो वन डॉट इन, इस पर आप चले जाइए तो आपको फैट लॉस या वेट लॉस के जो भी वीडियोस हैं वो आपको इजीली मिल जाएंगे। तो इस पर आप चले जाइए एंड वेट लॉस की कोशिश कीजिए। अगर ब्रेस्ट साइज़ को कम करना है तो उसके लिए आपको अपर बॉडी एक्सरसाइजेस करने हैं। आप प्लैंक कर सकते हैं, आप पुशअप्स, पुलअप्स, आप ये सब कर लीजिए। Even I think pushup pullups are very good exercise for reducing breast size and firming up the pectoral muscles, जो ब्रेस्ट के मसल्स होते हैं उसको फर्म अप करता है। तो अगर आपकी सैगी ब्रेस्ट है या फिर यू नो ब्रेस्ट साइज बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो इससे वो प्रॉपर हो जाएगा। Okay, Ritu Yadav, good evening ma'am, I am 20 and my height is 5'3", I am suffering from hyperthyroidism, is there any chance of increasing in my height after taking proper treatment? देखिए Ritu ji, again I am telling you, आपकी ग्रोथ प्लेट का एक्सरे कर लीजिए। आपको हाइपरथायरॉयडिज्म है, हाइपरथायरॉयडिज्म में जनरली यू नो मेटाबॉलिज्म बहुत ज़्यादा हाई होता है, तो आ, अगर हाइपरथायरॉयडिज्म होता है तो ग्रोथ प्लेट बहुत जल्दी फ्यूज़ हो जाते हैं। ओके, तो इसलिए आपके केस में थोड़ा सा कहना डिफ़िकल्ट है कि आपकी ग्रोथ प्लेट ओपन होंगी या क्लोज। मोस्टली आपकी ग्रोथ प्लेट जो है वो, वो क्लोज्ड हो गई होंगी, तो अगर आपकी ग्रोथ प्लेट्स क्लोज्ड है तो बहुत डिफ़िकल्ट है आपकी हाइट इंक्रीज होना। तो but still I am telling you, just get the reports done and we'll have a look. Last three minutes now. Abhishek ने क्वेश्चन पूछा है, ma'am my name is Devendra, I am 19 years old, my growth plates are closed, I want to increase my height up to 4 to 5 centimetre without surgery, I would do any possible methods for my height growth, please suggest me something. देखिए अभिषेक जी, एक तरीका है, आपको अगर एंटीरियर पेल्विक टिल्ट है तो वो आ, मैंने already video last live clinic में बताया था कि एंटीरियर पेल्विक टिल्ट होता है जो पोस्चर, बैड पोस्चर की वजह से या फिर ऐसे यू नो झुकते हैं या फिर लॉर्डोसिस की वजह से स्पाइन कर्वेचर अगर आपका सही नहीं होता तो स्पाइन को स्ट्रेटन और स्पाइन को लेंथन कर सकते हैं, स्ट्रेटन अप कर सकते हैं, जिसकी वजह से फ्यू सेंटीमीटर्स बढ़ सकते हैं even if your growth plates are closed. Okay, it all depends on your spine, क्योंकि spine is responsible for your height. अगर देखिए एक सिंपल मैं बताती हूँ, मैं अगर इस तरह से बैठी हूँ तो मेरी हाइट क्या होगी, अभी अगर आप सेंटीमीटर में भी काउंट करोगे तो कम आएगी। अगर मैं इस तरह से सीधा बैठती हूँ तो फ्यू सेंटीमीटर्स ऑफकोर्स बढ़ते हैं।
तो same goes with how you carry your posture. इस तरह से अगर आपको हैबिट हो जाती है सीधा हमेशा रहने की, हमेशा काम करते वक्त ऐसे, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो स्पाइन है और स्पाइन के साथ में जो अटैच्ड स्पाइनल मसल्स जो होते हैं वो स्ट्रेंथन हो जाते हैं and few centimetres height increase हो सकती है। But for that you should have anterior pelvic tilt. अगर आपको किसी भी तरह का एंटीरियर पेल्विक टिल्ट नहीं है तो आ, उसकी एक्सरसाइज करके कोई फ़ायदा नहीं है। I think last live clinic में मैंने ऑलरेडी इसके डिटेल्स बताए थे। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन देख लेती हूँ, एक सेकेंड। अभिषेक कांसी, ओके चलो। Next is Prakash Das. Ma'am मेरी आंख में कंकर घुस गया, मेरी आंख बहुत लाल हो गई है, कंकर घुसने के बाद आंखों से धुंधला धुंधला दिखाई देता है, कुछ सोल्यूशन दीजिए। सोल्यूशन ये है मेरे भाई, प्लीज़ कोई भी हॉस्पिटल के इमरजेंसी रूम में चले जाइए। अगर ज़्यादा ज़ख्म होगा तो किसी तरह का कोई स्टिचेस वगैरह भी करना पड़ेगा और प्रॉपर एंटीबायोटिक, उसमें बैंडेजिंग वगैरह सब प्रॉपर करना पड़ेगा। इस तरह से यूट्यूब पे बैठ के वीडियो देखते देखते आपकी आंखें ठीक नहीं होने वाली है। ओके, प्लीज़ किसी भी इमरजेंसी रूम में फटाफट चले जाइए, ये एक इमरजेंसी कंडीशन है। राशीष सिंह का लास्ट क्वेश्चन मैं लेने वाली हूँ, already it's ten thirty. Ma'am I am twenty eight year old and ma'am मेरी हिप और जॉइंट्स में पेन है after recovery from Covid last one month से। Very good question Rashish ji, last question है ये। राशीष जी देखिए, अगर आपको इस तरह का पेन है आफ्टर कोविड, बहुत ही कॉमन कंप्लेंट है। कोविड की वजह से जनरलाइज्ड इन्फ्लेमेशन हो जाता है बॉडी में और उसकी वजह से बॉडी में डी थ्री का लेवल, विटामिन डी थ्री का लेवल बहुत ही कम हो जाता है। एज अ रिजल्ट बॉडी में कैल्शियम का लेवल्स कम हो जाता है। इसीलिए अक्सर जैसे जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस के हिसाब से जो कोविड का ट्रीटमेंट बताया है, कोविड का ट्रीटमेंट में भी विटामिन डी थ्री के सप्लीमेंट्स दिए गए हैं, तो इसलिए फॉर that reason itself. तो अगर आपको इस तरह का पेन है, प्लीज़ सबसे पहले आपका डी थ्री का लेवल एक बार चेक कर लीजिए, serum vitamin D. I am sure वो कम ही होगा। उसके लिए आप दो चीज़ें कर सकते हो। सबसे पहले तो आप Uprise D three sixty thousand units start कर दीजिए। इसको हर रोज़ नहीं लेना है, इसको फिफ्टीन डेज़ में एक बार आपको लेना है और इसको थ्री टू फोर मंथ्स के लिए कर लीजिए। इसके साथ साथ आप अगर आपका डी थ्री का लेवल बहुत ही कम है तो साथ में आप शेलकैल फाइव हंड्रेड या फिर मैकेलविट फाइव हंड्रेड, इसमें से कोई भी एक मेडिसिन आप एक गोली मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करने के बाद ले लीजिए। अगेन uh, जब आप विटामिन डी का टेस्ट करा रहे हो, please get your B twelve also checked. Most of the cases में मैंने देखा है कि बी ट्वेल्व भी कम होता है, तो बी ट्वेल्व का जो सप्लीमेंट है जैसे न्यूरोबियन फोर्ट, रेजिन्यूरॉन प्लस या रेजुनेक्स ओडी, इसमें से कोई भी एक दिन में एक ही बार हम स्टार्ट करते हैं तो पेशेंट को कंप्लीट रिलीफ होता है। डरिए मत, आपको किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ विटामिन डी की कमी है और जो मैंने सप्लीमेंट्स बताए उससे आपका प्रॉब्लम कंप्लीटली सॉल्व हो जाएगा, कुछ घबराने वाली बात नहीं है। ओके, और ये एक्सपेक्टेड है most of the Covid patients के रिकवरी पेशेंट्स में। ओके, तो चलिए आज के live clinic को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आई होप आपको इस live clinic से बहुत सारी जानकारी मिली होगी। तो अगले live clinic में यानी अ, अगले सैटरडे रात 10 बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.